सब्सक्राइब कीजिए RS news YouTube channel को और दबाइए बेल के आइकन को ताकि आपको भी cricket से जुड़ी तमाम जानकारियाँ सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहें। दोस्तों, अगर आप भी Delhi Capitals की जीत से खुश हैं तो अभी इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि ipl 2020 के तेरहवें सीज़न का चौंतीसवां मुकाबला Sharjah के मैदान पर चेन्नई सुपर किंग और Delhi Capitals के बीच खेला गया, जहाँ पर इस मैच में चेन्नई के कप्तान Mahendra Singh Dhoni ने toss जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया और कहीं ना कहीं हद तक चेन्नई सुपर किंग के कप्तान Mahendra Singh Dhoni का ये फैसला सही भी साबित हुआ। दरअसल चेन्नई की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बीस ओवर में अपने चार विकेट खोकर एक सौ उनासी रन बनाए थे और एक सौ अस्सी रनों का टारगेट Delhi Capitals की टीम को दिया था। तो वहीं toss जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी चेन्नई की तरफ़ से सैम क्यूरन और Faf du Plessis opening करने आते हैं, जहाँ पर सैम क्यूरन को तो तुषार देश पांडे तीसरी ही गेंद पर पवेलियन भेज देते हैं, लेकिन Faf du Plessis और शेन वॉटसन एक अच्छी साझेदारी निभाते हैं, जहाँ पर Faf du Plessis सैंतालीस गेंदों में अट्ठावन रन बनाते हैं और अपनी इस पारी के दौरान उन्होंने छह चौके और दो छक्के लगाए थे। तो वहीं चेन्नई की तरफ़ से अंबाती रायडू और रविंद्र जडेजा सबसे ज़्यादा तेज पारी खेलते हैं, जहाँ पर अंबाती रायडू पच्चीस गेंदों में पैंतालीस रन बनाते हैं और जहाँ पर रविंद्र जडेजा तेरह गेंदों में तैंतीस रन बनाते हैं और अपनी इस पारी के दौरान रविंद्र जडेजा ने चार छक्के लगाए होते हैं। तो इसी के साथ दोस्तों चेन्नई सुपर किंग की टीम 180 रनों का टारगेट Delhi Capitals की टीम को देती है और उसी के साथ जब दिल्ली की टीम मैदान पर उतरती है तो शुरुआत में आते से ही दूसरी गेंद पर पृथ्वी शॉ के रूप में दिल्ली की टीम को झटका लगता है, जो कि शून्य रन बनाकर आउट हो जाते हैं। तो उसके बाद अजिंक्य रहाणे आठ रन बनाकर आउट होते हैं और फिर shreyas iyer तेईस रन। लेकिन यहाँ पर कोई भी बल्लेबाज shikhar dhawan का साथ नहीं दे पाता, जहाँ पर shikhar dhawan नवाद क्रीज पर टिके रहते हैं और अट्ठावन गेंदों में एक सौ एक रनों की शानदार पारी खेलते हैं और इस पारी के दौरान उन्होंने चौदह चौके और एक छक्का लगाया होता है। हालाँकि दोस्तों, इस मुकाबले को Delhi Capitals की टीम पाँच विकेट से जीत जाती है, लेकिन दोस्तों, इस रोमांचक मुकाबले में मज़ा तब आता है जब अंत के दो ओवर बचे होते हैं। दरअसल अंत के दो ओवरों में दिल्ली की टीम को जीतने के लिए बारह गेंदों में इक्कीस रनों की दरकार होती है, जहाँ पर जो उन्नीसवां ओवर करवाने आते हैं वो होते हैं सैम करन। जी हाँ दोस्तों, सैम करन यहाँ पर उन्नीसवां ओवर फेंकते हैं, जहाँ पर वो पहली ही गेंद पर एलेक्स कैरी को मात्र चार रन के निजी स्कोर पर पवेलियन लौटा देते हैं। तो ये दिल्ली की टीम को पहले ही गेंद पर बहुत बड़ा झटका लग जाता है, जहाँ पर दिल्ली की टीम अब उम्मीदें खो चुकी होती है कि आखिरकार अब वो इस मुकाबले को जीत पाएगी और उसके बाद फिर मैदान पर उतरते हैं axar patel. तो ऐसे में सैम करन के इस ओवर में फिर दोनों ही बल्लेबाज आपस में एक एक सिंगल लेकर काम चलाते हैं, जहाँ पर इसी ओवर में shikhar dhawan अपना एक रन पूरा कर कर अपने t करियर का पहला शतक जमा देते हैं और सैम करन के इस उन्नीसवें ओवर में मात्र चार रन ही बना पाते हैं। तो वहीं दोस्तों अंतिम छह गेंदों में सत्रह रनों की दरकार होती है दिल्ली की टीम को और जहाँ पर Mahendra Singh Dhoni रविंद्र जडेजा पर विश्वास दिखाते हुए उन्हें अंतिम ओवर फेंकने के लिए कहते हैं। लेकिन दोस्तों उनका ये जो फैसला होता है वो पूरी तरीके से फ्लॉप साबित होता है। दरअसल वो पहली गेंद वाइड डाल देते हैं, जिसके चलते छह गेंदों पर सोलह रनों की दरकार होती है और फिर जब वो अपनी पहली गेंद डालते हैं ओवर की, वो axar patel मिस कर जाते हैं और पाँच गेंदों पे पंद्रह रन चाहिए होते हैं दिल्ली की टीम को। तो वहीं फिर रविंद्र जडेजा की दूसरी गेंद पर axar patel सामने की तरफ़ एक छक्का जड़ते हैं, जहाँ पर चार गेंदों में अब दिल्ली की टीम को नौ रनों की दरकार होती है। तो वहीं फिर तीसरी ही गेंद पर axar patel फिर से एक छक्का जड़ देते हैं, जहाँ पर तीन गेंदों में तीन रन अब चाहिए होते हैं। तो वहीं फिर चौथी गेंद पर दो रन भागते हैं दोनों बल्लेबाज और फिर पांचवी गेंद पर छक्का जड़कर दिल्ली की टीम ने इतिहास रच दिया होता है। तो ऐसे में दोस्तों axar patel ने अपनी तूफानी बल्लेबाजी करते हुए टीम को जीत दिलाई है। तो आप अब हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि Axar Patel के अंतिम ओवर के रोमांच को देखकर आप उन्हें दस में से कितने अंक देना चाहोगे। आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा।